तो आज के इस पूरे सेशन को बेटा मैंने तीन पार्ट में डिवाइड किया है, जिससे आपकी बहुत ज्यादा हेल्प हो पाएगी कि सर Chemistry में वो भी 90 प्लस मार्क्स कैसे पॉसिबल है। यहां पर मैंने 2021 से लेकर 2024 तक के तमाम पेपर्स का एनालिसिस किया है। बिल्कुल आसानी से आप 90 प्लस मार्क्स ला सकते हो अगर आपने स्ट्रिक्टली सेशन को फॉलो किया। अभी तक आपने एनालिसिस क्या देखा है, टॉपिक वाइज, चैप्टर वाइज, कभी भी सब टॉपिक वाइज एनालिसिस नहीं देखा होगा। हेलो बच्चों, बहुत बहुत स्वागत है आपका मोशन के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। आज का सेशन उन बच्चों के लिए बहुत ही ज्यादा गेम चेंजिंग होने वाला है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, जो कि इस साल यानी JEE 2025 के एग्जाम को टारगेट कर रहे हैं और वो चाहते हैं कि जो पहला अटेम्प्ट होने वाला है JEE 2025 का, which is the January attempt, इसी के अंदर वो अच्छे मार्क्स स्कोर कर पाए और एक बहुत बढ़िया एनआईटी के अंदर वो अचीव कर पाए और बहुत ही अच्छी ब्रांच सिक्योर कर पाए। तो जैसे कि आपने थंबनेल देखा होगा और जैसे कि आपने मेरे पीछे लिखा देखा ही है, आज के सेशन में हम लोग बात करने वाले हैं उस स्ट्रेटेजी की जिसके बेसिस पर आप JEE 2025 में Chemistry में इजीली 90 प्लस मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। आप किसी बच्चों को सुनकर बड़ा आश्चर्य होगा कि सर Chemistry में वो भी 90 प्लस मार्क्स कैसे पॉसिबल है। तो बेटा अगर आपने पिछले 2-3 साल का ट्रेंड एनालाइज किया हो या 2-3 साल के पेपर्स को अच्छे से एनालाइज किया हो, तो ये पेपर आपका JEE मेंस का पेपर ना लिखते हुए मैं तो पर्सनली इसको NEET 2.0 बुलाता हूं। यानी Chemistry का आइडिया अगर जितना लिया जाए उस बेसिस पर आप इजीली सवालों को देखते हुए 90 प्लस मार्क्स स्कोर बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं और जो गलतियां आप फिजिक्स या मैथ्स में करते हैं उसको आप Chemistry के बेसिस पर कॉम्पनसेट कर सकते हैं। तो आज के इस पूरे सेशन को बेटा मैंने तीन पार्ट में डिवाइड किया है, जिससे आपकी बहुत ज्यादा हेल्प हो पाएगी और इजीली इस स्ट्रेटेजी को फॉलो करने के बाद आप जनवरी अटेम्प्ट में ही 90 प्लस मार्क्स स्कोर कर पाएंगे। सबसे पहले किसी भी स्ट्रेटेजी को स्टार्ट करने से पहले ऑब्वियसली हमें पहले ये एनालाइज करना पड़ता है कि पिछले 4-5 सालों का JEE मेंस का ट्रेंड क्या है, किस चैप्टर से कितने सवाल आते हैं, जिसके बेसिस पर हम लोग इजीली पता कर पाए कि कौन सा टॉपिक हमारे लिए हाईएस्ट वेटेज होगा, कौन सा टॉपिक हमारे लिए लोएस्ट वेटेज टॉपिक है। यानी पहला जो पार्ट इस सेशन का रहेगा that is the trend analysis of JEE mains question papers. 21 से 24 तक के तमाम पेपर्स का मैंने एनालिसिस किया है और उसी के बेसिस पर आज मैं बात करूंगा, चाहे फिजिकल हो, चाहे ऑर्गेनिक हो, चाहे इनऑर्गेनिक हो। इसके बाद सेशन का जो सेकंड पार्ट रहेगा वो बेटा स्ट्रेटजी पर रहेगा, जहां मैं इंडिविजुअल बेसिस पर ऑर्गेनिक की अलग स्ट्रेटजी डिस्कस करूंगा, इनऑर्गेनिक की अलग करूंगा और फिजिकल की स्ट्रेटजी अलग डिस्कस करूंगा। और लास्ट में जो इस पूरे सेशन का एनालिसिस रहने वाला है या लास्ट में जो पार्ट रहने वाला है इस पूरे सेशन का, वो बेटा रिसोर्सेज वाला पार्ट है कि सर इस स्ट्रेटजी को अचीव करने के लिए हमें कौन-कौन से रिसोर्सेज को फॉलो करना पड़ेगा, चाहे वो ऑर्गेनिक के हो, चाहे इनऑर्गेनिक के हो, चाहे फिजिकल के हो। तो ये मेरी पूरी उम्मीद है कि सेशन को देखने के बाद आप बिल्कुल इजीली स्कोर कर पाएंगे मार्क्स को। और अगर आपको ये सेशन बेटा थोड़ा बहुत भी हेल्प करे, थोड़ा बहुत भी आपकी जर्नी में कंट्रीब्यूट करे, तो इस सेशन को बेटा लाइक करना मत भूलिएगा। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसको सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। चलिए सबसे पहले ट्रेंड एनालिसिस से स्टार्ट करते हैं। आइए ध्यान से बोर्ड पर देखिएगा।
सबसे पहले यहां पर मैंने 2021 से लेकर 2024 तक के तमाम पेपर्स का एनालिसिस किया है और हर एक टॉपिक की चर्चा मैं यहां पर करने वाला हूं, चाहे वो फिजिकल Chemistry का टॉपिक रहा हो, चाहे वो ऑर्गेनिक का रहा हो या फिर वो इनऑर्गेनिक का रहा हो। आइए स्टार्ट करते हैं एक एक करके। सबसे पहला चैप्टर आप देख पा रहे हो वो है some basic concept of chemistry. अच्छा, एक बात मैं और बता दूं आपको, यहां जो मैंने चैप्टर्स के नाम लिखे बेटा वो एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग है। मतलब हो सकता है आपने जो पहला टॉपिक मोल कंसेप्ट के नाम पे पढ़ा हो, बट एनसीईआरटी में इसका नाम some basic concept of chemistry है, तो अपन इसी बेसिस पर यहां पर बात करेंगे। तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो जो 2021 का पेपर है, 2021 के पेपर में यहां से 7 सवाल पूछे गए, 22 में 2, 23 में 7 और जनवरी अटेम्प्ट जो आपका 2024 का था और अप्रैल अटेम्प्ट जो आपका 2024 का था। इसी तरीके से स्टेट्स ऑफ मैटर, वैसे तो 2024 में से ये रिमूव हो चुका है। एटॉमिक स्ट्रक्चर, केमिकल बॉन्डिंग आपका इनऑर्गेनिक का टॉपिक है। Thermodynamics, solution, equilibrium, redox reaction plus electrochemistry, chemical kinetics plus surface chemistry, यानी ये तमाम चैप्टर आपके कुछ फिजिकल के हैं और कुछ आपके इनऑर्गेनिक के हैं, जिसमें जो ब्लू कलर से दिखाए गए वो बेटा इनऑर्गेनिक के चैप्टर हैं और बाकी जो ग्रीन वाले वो आपके फिजिकल के हैं। इस पूरे एनालिसिस को देखने के बाद आपको एक बात जरूर समझ में आ रही होगी कि ऐसे कौन-कौन से चैप्टर होंगे फिजिकल के और इनऑर्गेनिक के जिनसे सबसे ज्यादा सवाल रिसेंट ईयर में आए हैं। अगर मैं स्पेसिफिकली इनऑर्गेनिक की बात करूं, क्योंकि चैप्टर कम हो गए हैं, सिलेबस रिड्यूस हो गया है, तो ऑब्वियस सी बात है उन्होंने 3 चैप्टर पर सबसे ज्यादा स्ट्रेस देना शुरू कर दिया है। उसकी चर्चा मैं अपकमिंग सेशन में आगे वाले वीडियो के अंदर करूंगा। अच्छा, इसके बाद अगर आप ध्यान से देखोगे तो इक्विलिब्रियम एक ऐसा चैप्टर है जो कि बहुत ही ज्यादा हाईएस्ट वेटेज चैप्टर है। इसके अलावा रिडॉक्स रिएक्शन और इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से भी अच्छे खासे सवाल पूछे जाते हैं। वहीं पर अगर बात करें बाकी के चैप्टर्स की, तो जो बाकी के चैप्टर्स आपको दिखाई दे रहे हैं, पीरियोडिक टेबल से लेकर एनवायरमेंटल तक, ये इनऑर्गेनिक का पार्ट है और ये नीचे वाला पूरा पार्ट बेटा आपका ऑर्गेनिक Chemistry का है, जिसमें आप क्लियरली ऑब्जर्व कर पाओगे जब से कुछ चैप्टर्स रिड्यूस हुए हैं इनऑर्गेनिक के अंदर, कोऑर्डिनेशन का वेटेज बहुत ही ज्यादा बढ़ा दिया गया है और पीरियोडिक टेबल और केमिकल बॉन्डिंग से भी अच्छे खासे सवाल पूछे जाते हैं। अगर वहीं पर मैं ऑर्गेनिक की बात करूं तो ऑर्गेनिक में आईयूपीएसी, जीओसी, पीओसी को मैंने एक साथ क्लब कर दिया है। हाइड्रोकार्बन प्लस आपका हेलो एल्केन वाला पार्ट है। अच्छा, ऑक्सीजन कंटेनिंग का मतलब आपका एल्कोहल, फिनॉल, ईथर भी आ जाएगा और एल्डिहाइड, कीटोन, कार्बोक्सिलिक एसिड भी आ जाएगा और सारे एसिड डेरिवेटिव भी आ जाएंगे। सबको मिलाकर मैंने एक जगह समराइज कर दिया है। नाइट्रोजन कंटेनिंग की बात करेंगे तो आपका अमाइंस वाला चैप्टर और इसके अलावा बेंजीन डाइजोनियम सॉल्ट जो बहुत ही ज्यादा ट्रेंड बेसिस पर देखा गया है। इस साल के JEE मेंस के एग्जाम में बहुत ज्यादा सवाल आपके पूछे गए थे, जिसमें बात की जाती है बीडीसी की, यानी बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड की, उसके बहुत ज्यादा सवाल थे। इसके अलावा बायोमोलिक्यूल वाला चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट है और पॉलीमर तो खैर इस साल आपके सिलेबस से हटाई दिया गया है मेन से, तो यहां पर उसकी चर्चा पर नहीं करेंगे। अगर आप ध्यान से देखोगे तो ऑक्सीजन कंटेनिंग कंपाउंड एक ऐसा चैप्टर उभर कर आया है जहां से ऑर्गेनिक में बहुत ज्यादा सवाल आजकल पूछे जाने लगे हैं और आईयूपीएसी को भी आप रूल आउट नहीं कर सकते, क्योंकि 23 तक अगर मैं 23 तक की बात करूंगा तो नॉर्मली आईयूपीएसी से कम सवाल आते थे, बट क्योंकि कुछ चैप्टर्स हटा दिए गए हैं जैसे पॉलीमर है या Chemistry इन एवरीडे लाइफ है, तो उन क्वेश्चंस को कंपनसेट किया गया बेटा आईयूपीएसी से। तो जो भी ड्रॉपर बच्चा इस सेशन को देख रहा है बेटा, एक बात जरूर से ध्यान रखना, जिस चैप्टर को आप बहुत ज्यादा लाइटली लेते थे अभी तक आईयूपीएसी, उसको आप लाइटली नहीं ले सकते, क्योंकि उससे भी अच्छे खासे सवाल पूछे जाते हैं। पांच-पांच सवाल इन तीनों चैप्टर्स को मिलाकर पूछे जा रहे हैं। पिछले साल तक पीओसी का एक एक दो दो सवाल देखा जाता था, बट इस साल यानी 2024 की अगर बात करें तो उसका भी वेटेज बेटा बढ़ा दिया गया है। तो ये पूरे चार्ट से आपको एक बात एनालाइज हो जाएगी कि Chemistry में वो कौन-कौन से चैप्टर्स हैं फिजिकल, इनऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक के जो हाईएस्ट वेटेज है, जो कि आपको एसेंशियल बेसिस पर करने ही पड़ेंगे। ये तो बात हुई बेटा ट्रेंड एनालिसिस की। इसके बाद अगर अपन बात करें कि करके स्ट्रेटजी पर आते हैं, सर ये तो चलो ट्रेंड एनालिसिस हो गया, आप सर मुझे ये बताओ कि ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक और फिजिकल में मैं किन बातों का ध्यान रखूं या कौन से रिसोर्सेज फॉलो करूं जिससे मैं इजीली JEE मेंस में 90 प्लस मार्क्स स्कोर कर पाऊं। और बेटा कोई हंसी मजाक वाला कंसेप्ट नहीं है 90 प्लस, बिल्कुल आसानी से आप 90 प्लस मार्क्स ला सकते हो अगर आपने स्ट्रिक्टली सेशन को फॉलो किया। इसके बाहर बेटा कहीं जाने की आपको ऐसा जरूरत नहीं पड़ेगी। तो क्योंकि सबसे ज्यादा फेवरेट मेरा ऑर्गेनिक ही है, मेरे पर्सनल दिल के बहुत करीब है, तो स्टार्ट बेटा ऑर्गेनिक से ही कर रहे हैं। ऑर्गेनिक में सबसे पहले बात करते हैं स्ट्रेटेजी की, और इसके बाद बेटा अपन रिसोर्सेज की बात करेंगे। अगर मैं स्ट्रेटेजी की बात करूं तो आप पूरे ऑर्गेनिक के चैप्टर्स को तीन पार्ट में तोड़ सकते हो। पहला चैप्टर है आईयूपीएसी, जीओसी और आइसोमेरिज्म, तीनों को क्लब कर सकते हैं। दूसरा पार्ट जो सबसे दुखती रक्त होती है बच्चों की, रिएक्शन वाला पार्ट, जो कि सर याद नहीं होता, अभी उसकी भी बात करेंगे। और तीसरा जिसको मैं बुलाता हूं पॉकेट टॉपिक। पॉकेट टॉपिक का मतलब ऐसे जो कम टाइम में तैयार हो जाते हैं और स्कोरिंग चैप्टर्स होते हैं। पहले इसमें ज्यादा चैप्टर आते थे, अब क्योंकि रिलेटिवली चैप्टर्स कम हो गए हैं। अगर आईयूपीएसी, जीओसी, आइसोमेरिज्म की बात करें तो ये अगर आप ऑर्गेनिक को स्पेसिफिकली टारगेट करना चाहते हैं, रिएक्शन वाला पार्ट अगर आपका बहुत वीक है, आपको रिएजेंट ध्यान नहीं होते हैं, तो आपको ये पहले और तीसरे वाले टॉपिक्स पर बहुत ज्यादा स्ट्रेस करना पड़ेगा। आपको आईयूपीएसी अच्छे से करना पड़ेगा, क्योंकि मैंने कहा जब से पॉलीमर और Chemistry इन एवरीडे लाइफ हट गए हैं, क्योंकि आमतौर पर दो-दो सवाल या एक-एक सवाल दोनों चैप्टर से आता था, तो दो सवाल को कंपनसेट कैसे किया गया है, आईयूपीएसी का वेटेज बढ़ा दिया और पीओसी का वेटेज बढ़ा दिया, तो आप इनको तैयार कर सकते हो। इसके अलावा अगर रिएक्शन वाले पार्ट में आपको बहुत दिक्कत आती है तो आप बेटा पॉकेट टॉपिक तैयार करो। पॉकेट टॉपिक का कौन कौन से है सर? एक तो बायोमोलिक्यूल, दूसरा पीओसी। बायोमोलिक्यूल भी अगर आप पूरा नहीं कर पा रहे हो तो स्पेसिफिकली कार्बोहाइड्रेट और अमीनो एसिड तो करके ही जाओ, क्योंकि होते वैसे उसमें चार पार्ट है, या चार छोड़ो पांच पार्ट हो गए अब तो। एक होता है कार्बोहाइड्रेट, एक होता है अमीनो एसिड, एक होता है न्यूक्लिक एसिड, एक होता है हार्मोन, एक होता है विटामिन। अगर आप ये पांचों नहीं करके जा सकते तो बेटा कम से कम अमीनो एसिड और कार्बोहाइड्रेट तो कर कर ही जाना है आपको। बहुत अच्छे टॉपिक है, सबसे ज्यादा वेटेज उन्हीं का रहता है। पीओसी की बात करें तो पीओसी में sodium fusion extract, Kjeldahl method, Dumas method, इनसे सवाल बहुत रिपीटेटिव तौर पर आते हैं, इनको अच्छे से तैयार करना है। अच्छा सर मैं ऐसा बच्चा हूं कि मेरा रिएक्शन वाला पार्ट वीक नहीं है, पर हाँ सर थोड़ा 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 मैं इनको भूल जाता हूं, तो उनको रिकॉल करने के लिए सबसे अच्छा तरीका क्या है बेटा, चेन वाले सवाल। जितने ज्यादा चेन वाले सवाल बनाएगा उतना ज्यादा तेरे लिए बेनिफिशियल होगा। अब सर ये चेन वाले सवाल मिलेंगे कहां से, उसकी भी बात करूंगा। अच्छा, सबसे इंपॉर्टेंट बात जो आप अभी के लिए ध्यान रखनी है, और स्पेसिफिकली उन बच्चों को तो ध्यान रखना ही है जो कोटा में कहीं पर ऑफलाइन पढ़ रहे हैं, क्योंकि बेटा हमारी आदत क्या होती है, इसमें मैं अपने आप को भी काउंट करता हूं कि कई बार हम लोग कुछ ऐसी रिएक्शंस लिखवा देते हैं जो कि सिलेबस का पार्ट नहीं होती। यानी अगर आप आउट ऑफ द सिलेबस गए तो आप अपने पास से डगमगा जाओगे, आपकी गाड़ी ट्रैक से उतर जाएगी। तो कोशिश क्या करनी है, out of the syllabus reactions को अवॉइड करना इस टाइम पर। अवॉइड का वो आती ही नहीं है। जैसे कौन कौन सी रिएक्शन आती है, जैसे डील्स एल्डर है, कहीं पर भी नहीं आती। फ्राइज रीअरेंजमेंट है, कहीं भी नहीं आता। डाईपाई मिथाइन रीअरेंजमेंट है, कहीं पर भी नहीं आता। इसको बच्चे भी लिखते हैं, टीचर्स भी पढ़ाते हैं। आपको ध्यान रखना है टॉपिक अपने रेलेवेंट के नहीं है, इन पर टाइम वेस्ट ना करते हुए इन पर जितना आप टाइम डिवोट करते हो वो सारा टाइम आपको कहां लगाना है, ऊपर वाले टॉपिक्स के ऊपर। अब बात करते हैं रिसोर्सेज की। तो सबसे पहले एनसीईआरटी बैक एक्सरसाइज एक ऐसा खजाना है जहां से आप रिएक्शन वाले पार्ट को बहुत स्ट्रॉन्ग कर सकते हो। चेन वाले सवाल सारे आपको बैक एक्सरसाइज में मिलेंगे। और जो बच्चा 12वीं क्लास का सेशन को देख रहा है, बेटा तेरे लिए तो डुअल काम होगा, क्योंकि तुझे साल बोर्ड का पेपर भी देना है, तो बोर्ड की तैयारी भी साथ साथ हो जाएगी, रिवीजन भी साथ साथ हो जाएगा। तो बैक एक्सरसाइज के सवाल। अच्छा, कुछ चेन वाले सवाल आपको मिलेंगे सॉल्व्ड एग्जाम्पल में। देखो एनसीईआरटी में जब आप इंटेक्स्ट निकालोगे तो उसमें कुछ सॉल्व्ड एग्जाम्पल होते हैं, कुछ अनसॉल्व्ड होते हैं। तो सॉल्व्ड वाले कन्वर्जन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, रिवीजन में आपकी हेल्प करेंगे, रिएक्शन वाले पार्ट को स्ट्रॉन्ग करने में आपकी हेल्प करेंगे। अच्छा, क्लास नोट्स प्लस इलिस्ट्रेशन, आप जहां पर भी पढ़ रहे हो उस टीचर के क्लास नोट्स को रिगरसली फॉलो करो, उनके एग्जाम्पल को अच्छे से फॉलो करो, उसके अलावा कुछ नहीं करना है बेटा आपको। अच्छा, पीवाईक्यू रेप्लिका, ये पीवाईक्यू रेप्लिका क्या है? देखो बेटा, जिस भी एग्जाम की तैयारी करने अपन जा रहे हैं, ऑब्वियसली बात है पहले पीवाईक्यू तो लगानी ही चाहिए। और पीवाईक्यू में आप 2 साल के पीवाईक्यू या 2 पेपर के पीवाईक्यू लगा सकते हो। अगर आप पूरे नहीं लगा पा रहे हो तो मैं कोशिश हमेशा ये करता हूं कि आप 2019 से लेकर 2024 तक के लगाओ, क्योंकि बच्चा क्या करता है जो 2019 से पहले के पीवाईक्यू लगा रहा है, 18 के, 17 के, 16 के, बेटा उनकी कोई रेलेवेंसी नहीं है, क्योंकि एनटीए ने पेपर बनाना शुरू किया है कब से, 2019 से। तो 2019 से लेकर 2024 तक का बहुत बढ़िया क्वेश्चन बैंक है, उससे आपको प्रैक्टिस करनी है। अच्छा, एक और इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट, हम लोग ऐसा सोच रहे हैं कि आप लोगों की प्रिपरेशन को बूस्ट करने के लिए हम लोग प्लान करें एक एनटीए रिवाइंड नाम से एक सीरीज प्लान कर रहे हैं। ये सीरीज का पहला लेक्चर तभी आएगा जब आप डिमांड करेंगे, क्योंकि ऑब्वियसली बात हम लोग मेहनत करेंगे, आउटकम भी निकलना चाहिए उस चीज का। तो हम लोग ऐसा सोच रहे हैं कि सब टॉपिक वाइज, और ऐसा यूट्यूब पर कहीं भी सेशन अवेलेबल नहीं है, हो सकता है हमारे बताने के बाद कोई रेप्लिकेट कर दे, वो अलग बात है, बट अभी तक तो एप्लीकेबल नहीं है, अभी तक तो ये कहीं पर भी अवेलेबल नहीं है।
तो एनटीए रिवाइंड नाम से इसमें होगा क्या बेटा, अपन एक एक चैप्टर के वो वो सब टॉपिक उठाएंगे जहां से सवाल बहुत ज्यादा आते हैं। जैसे मान ले जीयूसी उठाया मैंने और जीयूसी का एक टॉपिक उठाया एरोमेटिसिटी। तो सबसे पहले उस टॉपिक में मैं क्या करूंगा, पिछले पांच सालों का आपको एनालिसिस दूंगा। अभी तक आपने एनालिसिस क्या देखा है, टॉपिक वाइज, चैप्टर वाइज, कभी भी सब टॉपिक वाइज एनालिसिस नहीं देखा होगा। तो सब टॉपिक वाइज पहले अपन एनालिसिस करेंगे, उसके बाद अपन उसकी थ्योरी डिस्कस करेंगे, फिर तमाम पीवाईक्यू लगा देंगे। अगर आप चाहते हो इस तरह की सीरीज लाना तो नीचे कमेंट सेक्शन बताना, उस पर भी काम करेंगे। अच्छा, अगर आप अपनी थ्योरी को बूस्ट करना चाहते हैं, भाई सर मुझे ऑर्गेनिक में बहुत ज्यादा स्ट्रांग करना है, तो एनसीईआरटी को रीड करो, पहला पायदान है। इसको पढ़ने के बाद आप जा सकते हो पीवाई ब्रूस पर, यह बहुत अच्छी किताब है थ्योरी के लिए। पीवाई ब्रूस के बाद आप किसको फॉलो कर सकते हैं, पीटर साइक्स को। बेटा ये ना सीढ़ियां हैं, ऐसा ना हो कि सीधा आप जंप कर जाओ पीटर साइक्स पर, वो समझ ही नहीं आएगी। और ये उन्हीं बच्चों के लिए जो अपनी थ्योरी वाले पार्ट को स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं। तो स्टार्ट कहां से करोगे आप, एनसीईआरटी को रीड करोगे पहले, लाइन बाय लाइन रीड करो। ये करने के बाद अगर आपके पास टाइम बच जाता है तो पीवाई ब्रूस कर सकते हो। पीवाई ब्रूस के पीवाई ब्रूस को रीड करने के बाद आप फिर पीटर साइक्स से क्लेडन कर सकते हो। और मैं रिकमेंड यही करूंगा कि मेंस के लिए तो आप पहले दो पर ही फोकस करें, हाँ JEE एडवांस के लिए आप पीटर साइक्स से क्लेडन पर जा सकते हैं। ये हो गया बेटा ऑर्गेनिक का पार्ट। अच्छा, अब बात करते हैं इनऑर्गेनिक की। इनऑर्गेनिक में अगर मैं स्ट्रेटजी की बात करूं तो सबसे ज्यादा टारगेट आपको पहले किस पर करना है, हाईएस्ट वेटेज चैप्टर, जो कि बेटा आजकल ये बहुत तीन बहुत ज्यादा वेटेज चैप्टर हो गए हैं, पीरियोडिक टेबल, केमिकल बॉन्डिंग और कोऑर्डिनेशन। यानी अगर मान के चलें Chemistry के टोटल 30 सवाल है, 30 में से 25 करने हैं, और अगर मैं मान के चलूं कि 10 10 10 सवाल भी तीनों के आए, ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक फिजिकल के, तो इनऑर्गेनिक में जो 10 सवाल आएंगे उनमें ज्यादातर वेटेज आपको इन्हीं तीन चैप्टर से दिखाई देगा, क्योंकि इनऑर्गेनिक में भी कुछ पार्ट तो डिलीट ही हो चुका है, जैसे मेटलर्जी वो हट चुका है आपका पार्ट, तो ऑब्वियसली बात है उन क्वेश्चंस को कंपनसेट कहां से करेंगे, बॉन्डिंग से या कोऑर्डिनेशन से। अच्छा, सेकंड क्या करना है, एनसीईआरटी के जो टेबल होते हैं बेटा, खास तौर पर ब्लॉक Chemistry के लिए, उन टेबल से सवाल बनाने के बहुत चांसेस होते हैं। जैसे अगर आपको याद हो पी ब्लॉक का ग्रुप 16 है, ग्रुप 16 में एक टेबल दी गई है जिसके अंदर आपके H2O, H2S, H2SC, H2T इनके वाले इनके बारे में डेटा दिया गया है, उन्हीं डेटा से सवाल बना लेता है और उस टेबल के नीचे उसका सवाल भी लिखा होता है, तो वो आप उसको टारगेट कर सकते हो ब्लॉक को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, है ना। अच्छा, रिसोर्सेज क्या क्या फॉलो करने हैं, एनसीईआरटी तो मस्ट है, ये तो आपको हर टीचर बोलता है, बार बार आप सेशन में सुनते, बहुत ज्यादा मस्ट है। इसके अलावा एनसीईआरटी के टेबल और इंटेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा रेलेवेंट है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मतलब ये तो मस्ट है, ये चॉइस नहीं दे रहा हूं आपको, ये करना जरूरी है, कंपलसरी है करना। इसके अलावा NEET के पीवाईक्यू भी आप प्रैक्टिस कर सकते हो स्पेसिफिकली इनऑर्गेनिक के लिए, क्योंकि इनऑर्गेनिक में ऐसे मेंस लेवल पर कोई तोड़ू फोड़ू सवाल तो नहीं आते हैं, और इस, इसको अपने ईगो पर भी नहीं लेना है कि सर मैं तो JEE का बालक हूं, मैं NEET के पीवाईक्यू क्यों करूं। बेटा NEET का पेपर हो चाहे JEE का पेपर हो, बनाता एनटीए ही है, और एनटीए बनाता है, इसका मतलब क्वेश्चन इधर उधर स्विच हो सकता है बड़ी आसानी से, तो आप NEET के पीवाईक्यूज भी कर सकते हो एडिशनल प्रैक्टिस के लिए। कहां से मिलेंगे आपको, Motion Learning App का नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो ऐप को, वहां से चैप्टर वाइज आपको पीवाईक्यू मिल जाएंगे, JEE मेंस के भी, JEE एडवांस के भी और NEET के भी।
अच्छा, क्लास नोट्स तो इनऑर्गेनिक में फॉलो करना ही चाहिए, वो तो हर हर चीज के लिए एप्लीकेबल है। लास्ट में एडवांस कंसेप्ट को पढ़ने के लिए, बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग करने के लिए इनऑर्गेनिक को आप जेडीली पर जा सकते हो, हुई पढ़ सकते हो, या मिसलर और टार, बहुत ही शानदार किताब है। मतलब पर्सनली मैं जेडीली रेफर नहीं करता क्योंकि जेडीली में मतलब उतनी अच्छे से चीजें नहीं दी गई हैं। हाँ, ब्लॉक Chemistry अच्छे से दिया गया है, बट अगर आपको कोऑर्डिनेशन बूस्ट करना है, अपना केमिकल बॉन्डिंग स्ट्रॉन्ग करना है, तो आप हुई फॉलो कर सकते हो। बहुत ही शानदार किताब है, बहुत ही मतलब मेरे को तो बहुत ही ज्यादा पर्सनली पसंद है। और इससे ज्यादा और स्ट्रॉन्ग करना तो मिसलर एंड टार है, और मिसलर एंड टार में अगर आप एक बार मेटलर्जी पढ़ लोगे तो बेटा मजा ही आ जाएगा। Metallurgy specifically for JEE advance, क्योंकि मेंस में तो है नहीं। चलिए इसके बाद बात करते हैं फिजिकल की। फिजिकल में पूरा जो टॉपिक है बेटा वो कैलकुलेटिव होता है, यानी कैलकुलेशन पर अपने को सबसे ज्यादा स्ट्रेस करना होता है, और कैलकुलेशन मिस्टेक होने के कारण से ही फिजिकल में नंबर कटते हैं। अगर मैं बात करूं इंटीजर बेस सवालों की, तो इंटीजर बेस में भी फिजिकल के सवाल आपको ज्यादा मिलेंगे, क्योंकि इनऑर्गेनिक में ऐसा कोई ज्यादा न्यूमेरिकल वाले बनते नहीं है, बनते हैं तो कोऑर्डिनेशन से बनते हैं, जिसमें वो आइसोमर कैलकुलेट करवा लेता है या number of unpaired electron calculate करवा लेता है। ऑर्गेनिक की बात करें तो इंटीजर वहां भी कम बनते हैं, बनते हैं तो आइसोमेरिज्म में बनते हैं, भाई स्टीरियो आइसोमर कितने हैं, कायरल सेंटर कितने हैं, इस तरह के सवाल आ जाते हैं, या बायोमोलिक्यूल से बनते हैं, कौन कौन सा अमीनो एसिड आपका एसेंशियल है, कौन कौन सा नॉन एसेंशियल है। ज्यादातर फिजिकल में ही आपको एनईटी टाइप के सवाल मिलेंगे जिसमें कैलकुलेशंस आपको बहुत ज्यादा करनी पड़ेगी। तो कोशिश करें बेटा कैलकुलेटर को अवॉइड करें, क्योंकि आपका पेपर में अलाउड नहीं है कैलकुलेटर। अगर आप कैलकुलेटर से एक बार आदत डालोगे सवाल करने की तो आपको आगे चल के दिक्कत होगी, कैलकुलेशन आपसे नहीं हो पाएगी पेपर में। तो कोशिश करना कैलकुलेटर को अवॉइड करो। यूनिट कन्वर्जन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बच्चा इसमें सबसे ज्यादा मात खाता है, सवाल सब सॉल्व कर देता है, लास्ट तक सॉल्व कर देता है, बस यूनिट कन्वर्जन का ध्यान नहीं रखता। क्वेश्चन में पूछा था मीटर, आपने निकाला सेंटीमीटर, मतलब ध्यान रखना है यूनिट कन्वर्जन का। हाईएस्ट वेटेज टॉपिक की बात करें तो काइनेटिक्स, इक्विलिब्रियम, इलेक्ट्रोथर्मो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और पॉकेट टॉपिक की बात करें तो बेटा मोल कंसेप्ट, जो कि उसमें भी काम आएगा आपको, ऑर्गेनिक में भी काम आएगा, और क्वांटम नंबर वाला पार्ट, इससे भी रिलेटिवली ज्यादा सवाल आते हैं। अब क्वांटम नंबर को चाहे इनऑर्गेनिक में काउंट करो चाहे फिजिकल में काउंट करो, पढ़ाते हैं एटॉमिक स्ट्रक्चर में तो मैंने फिजिकल में ले लिया है। अच्छा, रिसोर्सेज क्या है? एनसीईआरटी की बैक एक्सरसाइज, JEE एडवांस के सेलेक्टिव पीवाईक्यूज, जिससे आपके फिजिकल के कंसेप्ट थोड़े से बूस्ट होंगे, है ना। अच्छा, क्लास नोट्स और एडिशनल प्रॉब्लम सॉल्विंग के लिए पर्सनली मैं प्रेफर करता हूं आरसी मुखर्जी को, वो आप प्रेफर कर सकते हो, या फिर अगर इससे थोड़ा सा नीचे जाना चाहते हो तो आप एन अवस्थी फॉलो कर सकते हो, बट पर्सनली मैं फॉलो करता हूं बेटा आरसी मुखर्जी। तो ये आपके पास ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक और फिजिकल का मैंने थोड़ा सा समराइज किया कि क्या क्या रिसोर्सेज अवेलेबल हैं, किस किस पर आप जा सकते हो और क्या क्या आपको फॉलो करना है, जिससे इजीली आप 90 प्लस मार्क्स स्कोर कर पाएंगे। अगर आप चाहते हैं कि सिमिलर सेशन एक फिजिक्स पर भी हो और एक मैथमेटिक्स पर भी हो, तो नीचे कमेंट सेक्शन में बताना मत भूलिएगा, पहला। और दूसरा, एनटीए रिवाइंड अगर आप सीरीज चाहते हैं तो नीचे सभी बच्चों को कमेंट करना है NTA rewind, we want NTA rewind. यानी आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ कमेंट करना है हैशटैग एनटीए रिवाइंड।
तो इस बेसिस पर फिर हम लोग प्लान करेंगे कि Chemistry में भी लाएंगे, फिजिक्स में भी लाएंगे और मैथ्स में भी लाएंगे, जिससे आपकी प्रिपरेशन को हेल्प मिले, आपकी प्रिपरेशन बूस्ट हो। तो आई होप आपको ये पूरा सेशन बहुत पसंद आया होगा। तो बेटा अगर यहां तक रुके हो तो सेशन को, हाँ सर अटेंडेंस लगा दी है सर, टेंशन मत लो आप। चलिए मिलते हैं बेटा नेक्स्ट सेशन में। Till then keep preparing and all the very best.
Motion है तो भरोसा है।